आप आप जब भी aam ras बनाएं, ये गुजरात की ट्रेडिशनल बेपड़ वाली रोटी ज़रूर बनाकर खाएं। और साथ ही मैं हम kesar aamras भी बनाएंगे। मैं आपको सारे टिप्स एंड ट्रिक्स बताने वाली हूँ, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर से देखें। सबसे पहले यहाँ पर मैंने एक बाउल के करीब गेहूं का आटा ले लिया है। अब हम यहाँ पर एक से डेढ़ टेबलस्पून के करीब मोइन तेल ऐड कर देंगे। बहुत ज़्यादा तेल भी नहीं ऐड करना है। नमक स्वाद के अनुसार ऐड कर देंगे। अब हम सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फर्स्ट टाइम में ही आप एक परफेक्ट बेपड़ वाली रोटी मेरी इस रेसिपी को देखकर ज़रूर से बना पाएंगे, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर से देखें। अब हम थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करते हुए एक सॉफ्ट सा डो लगा लेंगे। सॉफ्ट जो डो लगाएंगे तभी आपकी रोटी एकदम सॉफ्ट बनकर रेडी होगी। साथ ही मैं आपको केसर आम के रस का भी रेसिपी बताने वाली हूँ, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर से देखें। एकदम सॉफ्ट सा डो हमने बनाकर रेडी कर लिया है। बिल्कुल थोड़ा सा हम यहाँ पर तेल अप्लाई कर देंगे, जिससे आटा हमारा सॉफ्ट हो जाए और बिल्कुल भी ड्राई ना पड़े। एक आध मिनट इस तरीके से आटे को गूंथ लेंगे। जितना सॉफ्ट डो होगा उतनी ही परफेक्ट आपकी रोटी बनकर रेडी होगी। अब हम आटे को 15 से 20 मिनट रेस्ट होने के लिए रख देंगे। 15 से 20 मिनट हो चुका है। अब मैं 1 से 2 मिनट और आटे को गूंथ लूँगी। गुजरात में अक्सर जब भी आम के रस का सीज़न आता है, यहाँ पर गुजरात में ये दो पड़ वाली रोटी बनाकर खाई जाती है। इस रोटी का स्वाद aam ras के साथ बहुत ही बढ़िया आता है, तो एक बार आप इसे ज़रूर से ट्राई दें, आपको ये डेफिनेटली पसंद आएगा। अब हम इस तरीके से एकदम छोटी-छोटी, ना ज़्यादा बड़ी ना ज़्यादा छोटी, आप देख सकते हैं इस साइज़ के पेड़े रेडी कर लेंगे। सभी पेड़े आपको इक्वल साइज़ के ही रखने हैं। वीडियो में ज़रूर से बने रहे, तभी आपको पता चलेगा आपको किस तरीके से एक परफेक्ट रोटी बनाकर रेडी करनी है। अब सभी पेड़ों को हम इस तरीके से इवन कर लेंगे। सभी पेड़े हमने रेडी कर लिए हैं। अब मैं आपको टेक्निक बताती हूँ जिससे आप झटपट से क्विकली बेपड़ की रोटी बनाकर रेडी कर सकते हैं। इस तरीके से एक पेड़ा ले लेंगे और इस तरीके से इस पर ड्राई आटा लगा लेंगे। अब हम इस तरीके से एकदम पूरी के शेप में इस साइज़ की सभी रोटियों को बनाकर रेडी कर लेंगे।
दूसरी भी मैं आपको बता देती हूँ, सभी roti को इस तरीके से आप जब भी बनाकर रख लेंगे आपकी roti एकदम क्विकली बन जाएगी। एज यही चीज़ टाइम कंज्यूमिंग होती है, इसको करने में टाइम लगता है। तो आप इस तरीके से आप बनाकर roti रख लें, फटाफट से बेलकर आप सेक पाएंगे। आप देख सकते हैं दोनों एकदम इस तरीके से इक्वल होना चाहिए। ऐसी ही यूनिक रेसिपीज़ मैं अपने चैनल पर लाती रहती हूँ, तो अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर से कर ले, और अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो video ko like and share करना ना भूलें। इस तरीके से मैंने चार roti बनाकर रेडी कर लिया है। हमें दो दो roti का इस्तेमाल करना है। अब हम इसके ऊपर अच्छे से तेल अप्लाई करेंगे। अगर आप कम तेल अप्लाई करेंगे तो roti आराम से उखड़ेगी नहीं, अलग नहीं होगी। तो आपको इस तरीके से अच्छी क्वांटिटी में तेल अप्लाई करना है। हाथों की मदद से अच्छे से चारों तरफ तेल लगा देना है। आपने देखा मैंने अच्छे से इसके ऊपर तेल अप्लाई कर दिया है। अब हम इस तरीके से एक प्लेट में सूखा आटा ले लेंगे, एक roti को ले लेंगे और उसके ऊपर अच्छे से चारों तरफ सूखा आटा अप्लाई कर देंगे। इससे आपकी बेपड़ वाली roti आसानी से अलग हो जाएगी। अब हम दूसरी roti के ऊपर अच्छे से इस तरीके से इस दूसरी roti को रख देंगे। हाथों से आराम से प्रेस करके इक्वल कर देंगे। इसी तरीके से दूसरी roti भी रेडी कर लेंगे। सभी रोटियों को आप इस तरीके से बनाकर रख लें और फटाफट से बेलते हुए आप फट से बेपड़ वाली roti बनाकर रेडी कर सकते हैं। इसमें आपको बिल्कुल भी टाइम नहीं लगेगा। मेन टाइम कंज्यूमिंग चीज़ यही है, इसलिए मैंने सारी रोटियों को रेडी कर लिया है। अब हम इसे बेल लेते हैं। दोनों तरफ अच्छी तरीके से सूखा आटा लगा देंगे और बिल्कुल हल्के हाथों से हम इस तरीके से उलटते पलटते हुए इसे बेलेंगे। ध्यान रहे दोनों तरफ इस तरीके से उलटते पलटते हुए बेले। थोड़ा सा सूखा आटा लगा देंगे। कहीं पे भी चपटी नहीं आना चाहिए। इक्वली आपको हर तरफ से बेलना है, तभी आपकी बेपड़ वाली roti आसानी से अलग होगी। आप देख सकते हैं एकदम पतली roti बनाकर हमने रेडी कर लेनी है।
हमारी रोटी बिलकर रेडी हो चुकी है। अब हम तवे को अच्छे से गरम कर लेंगे और उसके ऊपर हम रोटी को रख देंगे। अब हम एक तरफ मीडियम टू हाई फ्लेम पर इसे सिक जाने देंगे। हल्का सा हमें एक तरफ सेक लेना है। अब इसे पलट कर हाई फ्लेम पर दूसरी तरफ अच्छे से सेक जाने देंगे। आप देख सकते हैं आसानी से रोटी हमारी फूल रही है। मेरी इस टेक्निक से अगर आप रोटी बनाएंगे बेपड़ वाली, एकदम परफेक्ट आपकी बेपड़ वाली रोटी बनकर रेडी होगी। अब हम दूसरी तरफ पलट देंगे। अब हम हाई फ्लेम पर बिल्कुल हल्के हाथों से किसी भी कपड़े के मदद से इसे सेक लेंगे। किनारियों को इस तरीके से दबाते हुए हमें सेकना है। रोटी हमारी सिक कर रेडी हो चुकी है। आप देख सकते हैं ये आसानी से खुल रही है। आपको इस तरीके से टैप करना है या फिर हाथों में इस तरीके से आप इसे करेंगे तो ये आसानी से खुलकर रेडी हो जाएगी। जैसे ही आप रोटी को अलग कर दे, उसके ऊपर फटाफट से घी लगा दे ताकि आपकी रोटी सॉफ्ट रहे, ड्राई ना पड़े। आपने देखा कितनी आसानी से हमारी बेपड़ वाली रोटी बनकर रेडी हो चुकी है। आप इसी तरीके से इस मेथड को ट्राई करें। चलिए अब हम aam ras बना लेते हैं। यहाँ, यहाँ पर मैंने केसर आम लिया है। एक घंटे इसे पानी में भिगो कर रख देना है ताकि इसकी सारी गर्मी निकल जाए। आम का रस गर्म नेचर में होता है, हमारी बॉडी में गर्माहट पैदा करता है, तो इसे ज़रूर से एक आध घंटे ज़रूर से इस तरीके से पानी में भिगो के आपको रखना ज़रूरी है। अब इस तरीके से हम इसे कट कर लेंगे छोटे-छोटे पीसेस में। aam ras के साथ ये दो padvali roti बहुत ही टेस्टी लगती है, तो एक बार इस मेथड से आप इस रोटी को aam ras के साथ ज़रूर से ट्राई दें, आपको ये बहुत पसंद आएगी। आपको ये ट्रेडिशनल रोटी, bepadvaliroti कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में बताना ना भूलें। सभी पल्प को हम इसी तरीके से अलग कर लेंगे। अब हम सभी पल्प को एक मिक्सचर जार में ट्रांसफ़र कर देंगे।
अब मैं यहाँ पर दो तीन टेबलस्पून के करीब sugar यानी कि चीनी ऐड कर दूँगी। आप अपने टेस्ट के हिसाब से एडजस्ट कर लें। अब हम थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे और aam ras को अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे। हमारा aam ras बनकर रेडी हो चुका है। इसे एक बाउल में निकाल कर इसे एकदम चिल्ड फ्रिज में रखकर ठंडा कर ले और गर्मा गर्म बेपड़ वाली रोटी के साथ सर्व कर ले। I hope आपको ये बेपड़ वाली traditional gujarati roti की रेसिपी ज़रूर से पसंद आई होगी। अगर आई हो तो video ko like, share और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से करें।